Hello everyone, this is Savita Chauhan. Welcome to MBD Arya Model School, Class 10th History, Chapter 1, The Rise of Nationalism in Europe. Previous video में स्टूडेंट हमने डिस्कस करा था unit two the making of nationalism in Europe. इस वीडियो में यूनिट थ्री पढ़ेंगे the Ageofrevolutions, यानी 1830 से लेकर 1848 तक का जो पीरियड है उसमें अब रेवोल्यूशन कौन हैंडल कर रहा था, किसने उसकी बागडोर संभाली थी। जैसे कि हमने देखा एक एरा चल रहा था, प्रीवियस वीडियो में भी हमने देखा स्टूडेंट, अगर हम टाइमलाइन देखें ना तो फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 में था, सबसे पहले स्टार्ट हो गया। उसके बाद हमने देखा 1804 में कौन आ गया था, नेपोलियन आ गया था। उसके बाद हमने देखा जो कंजर्वेटिव्स थे उन्होंने 1815 में क्या करा, पावर को टुक ओवर कर लिया। फिर हमने देखा उनका एरा कब तक चला था, 1815 से लेकर 1830 तक उनका एरा चला था। फिर 1830 से अब 1848 तक हम देखेंगे कि जो लिबरल हैं, नेशनलिस्ट हैं, जो इसको लैड करेंगे यानी चलाएँगे रेवोल्यूशन को, जो बिलोंग करते हैं मिडिल क्लास से, प्रोफेसर्स हैं, टीचर्स हैं, क्लर्क हैं। तो ये एज ऑफ रेवोल्यूशन स्टूडेंट पढ़ रहे हैं टाइम टू टाइम। जैसे कि आप फ्रांस की रेवोल्यूशन पूरा देख रहे हैं कि कैसे चल रहा है, कौन आ रहा है, कभी कोई आ रहा है, कभी कोई आ रहा है, तो एक पीरियड चल रहा है पूरा। मतलब कभी किसी के हाथ में बागडोर जा रही है तो कभी किसी के हाथ में जा रही है। अब किसके हाथ में आ गई है, लिबरल के हाथ में आ गई है। तो उस बेसिस पे देखें तो कंजर्वेटिव जैसे रिजिम था, try to consolidate their power, अपनी पावर को कंसोलिडेट करने के लिए जैसे वो ट्राई कर रहे थे पहले से ज़्यादा, तो लिबरलिज्म क्या कर रहे थे, यानी जो लिबरलिज्म है या नेशनलिज्म है, केम टू बी इंक्रीजिंगली, वो भी इंक्रीज हो रहे थे, एसोसिएट हो रहे थे उनके जो रेवोल्यूशन था in many regions of Europe such as the Italian, German states, province of the Ottoman Empire, Ireland, Poland, that means Poland. यानी जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी है, नेशनलिज्म आइडियोलॉजी है, ये इंक्रीज हो रही थी और किसके साथ एसोसिएट हो रही थी, रेवोल्यूशन के साथ। और कौन-कौन से रीजन में, यूरोप के जो रीजन्स हैं, ये जो प्लेसेस हैं, यहाँ पर सेंटिमेंट जो थे nationalism, national state, modern state बनाने के लिए एक फीलिंग, स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही थी। और ये इस टाइम पे कौन कर रहा था, लिबरल इस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे, तो उन्होंने इसको नेशनलिस्ट को लैड करा, यानी रेवोल्यूशन को चलाया। जो लिबरल नेशनलिस्ट थे रेवोल्यूशन की बागडोर संभाली। और उन इसके अंदर यानी ये कौन थे, मिडिल क्लास थी। और जैसे हम बात करें professor, school teacher, clerk, member of commercial middle class, ये सब इसके अंदर आते हैं। अगर हम देखेंगे फर्स्ट अप हील जो कि थर्टी में अब हम पढ़ेंगे जुलाई में आई है, तो इसने क्या करा, तो बर्बन किंग जो थे जिन्होंने रिस्टोर पावर करी थी जब कंजर्वेटिव्स आए थे, हमने 1815 में पढ़ा था ना प्रीवियस वीडियो में, तो उसको ओवरथ्रोन कर देते हैं कौन? लिब, लिबरल रेवोल्यूशनरीज जो कि अब इस मूवमेंट को चला रहे हैं, इस रेवोल्यूशन को चला रहे हैं। तो वो क्या करते हैं, वो इंस्टॉल करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की यानी अब उनको कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग मोनार्क को चलना पड़ेगा, जो कि लुइस फिलिपी थे। कब थे? जो कि बर्बन डायनेस्टी के किंग थे, जो कंजर्वेटिव ने उनको बैठाया था। तो इन्होंने लिबरल ने बोला कि हम आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की अब आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। तो लुइस के पास कोई ऑप्शन नहीं था, उन्होंने इसको एक्सेप्ट करा, ठीक है, हम कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ही वर्क करेंगे। अब इसी के चलते हुए ये सब देखकर जो फ्रांस में हो रहा था, तो मैटरनिक ने क्या बोला फ्रांस के लिए कि फ्रांस के अंदर कोई भी अगर स्नीज होती है, यानी छींकता है ना फ्रांस, तो इसका मतलब rest of Europe catch cold, पूरे यूरोप को ठंड हो जाती है। तो that means कहने का मतलब है कि ये जो अब आप हील आप अपहीवल देख रहे हो, यानी जो रेवोल्यूशन आपने देखा है, जुलाई रेवोल्यूशन की जो स्पार्किंग देख रहे हो, वो अपराइजिंग होके कहाँ पहुँच जाती है? दूसरे यूरोपियन कंट्रीज में भी पहुँचेगी। कैसे? इन ब्रसेल्स में होती है, विच लेड टू बेल्जियम, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, रिजल्ट ये होता है कि बेल्जियम जो है अलग हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम से, United Kingdom of the Netherland, यानी इसके जो नीदरलैंड का किंगडम है उससे बेल्जियम अपने आप को इंडिपेंडेंट करा लेता है। तो आप देख रहे हो कैसे एक फ्रांस से फीलिंग उठ के हुए कहाँ गई, बेल्जियम में अब पहुंचेगी। यही फीलिंग जो है मोबिलाइज करते हुए नेशनल फीलिंग जो कि एजुकेटेड एलाइट है, ठीक है, उनके बीच में है और वो अक्रॉस हो रही है, यूरोप में फैल रही है। तो वहाँ के चलते हुए आप देखेंगे ग्रीक वॉर इंडिपेंडेंट की स्टोरी, यानी ग्रीक वॉर क्या है और वो इंडिपेंडेंट ग्रीक कैसे बनता है। तो ग्रीक एक सिविलाइजेशन है, यानी Greece had a been a part of Ottoman Empire since the fifteen century. Fifteen century में ओटोमन एम्पायर जो ग्रीस है वो ओटोमन एम्पायर का पार्ट था। ओटोमन एम्पायर एक इस्लामिक मुस्लिम एम्पायर है, यानी इसके अंदर अगर हम देखेंगे दो पार्ट्स हम देख सकते हैं, यानी जो ये आता है ग्रीक is map में अगर आप देखते हैं तो यूरोप एंड एशिया के बॉर्डर और नियर बाय इटैलिक के पास में है। तो ये आप देखेंगे यूरोप का जो ऊपर है, मतलब जो ऊपर वाला जो पार्ट है यूरोप का, तो उसमें क्रिश्चियनिटी आपको रिलीजन मिलेंगे, यानी रिलीजियस मिलेंगे, दो धर्म मिलेंगे आपको इसके अंदर एम्पायर में। और एशिया यानी वेस्ट नीचे वाले पार्ट में आपको इस्लाम मिलेगा। तो जो ये दो धर्म थे, तो इसमें ग्रीक जो है, जो क्रिश्चियनिटी के पीपल थे, वो अपने आप को क्या कराना चाहते थे, इंडिपेंडेंट कराना चाहते थे, ठीक है। तो अब जो ये रेवोल्यूशन चलता है, यहाँ पे भी स्ट्रगल जो है स्पार्क हो जाता है, रेवोल्यूशनरी नेशनलिज्म की जो फीलिंग है यहाँ भी ग्रो करती है, क्योंकि वो ऑटोमन एम्पायर से अलग होना चाहते हैं।
उनके अंदर इंडिपेंडेंट की फीलिंग आती है और वहाँ पे भी बिगन हो जाता है। 1821 में जो वॉर है वो स्टार्ट हो जाती है। नेशनलिस्ट जो ग्रीक के हैं वो सपोर्ट करते हैं, जो नेशनलिस्ट चल रहा है ग्रीस में, तो अब इसको सपोर्ट मिलता है किसका, यानी जो ग्रीक लिविंग इन एक्साइल, यानी जो जिनको देश से बाहर निकाल दिया जाता है, जो एक्साइल हैं, तो उन वो इसको सपोर्ट करते हैं मूवमेंट को। और वेस्ट यूरोपियंस के जो लोग हैं वो भी इसको सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उनका मानना है, इनका एंशियंट कल्चर जो है उसको बहुत ही ज़्यादा सिंपैथी से देखते हैं कि वो एक सिविलाइज है, यानी कल्चर को बहुत सिविलाइजेशन के लिए मानते हैं। यानी वो कहते हैं कि पोएट और आर्टिस्ट, यानी जो यूरोपियन सिविलाइजेशन है वहाँ पे जो आया है, यानी कैडल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन, तो वो ग्रीस से है, यानी ग्रीस के कल्चर से ही सिविलाइजेशन बना है यूरोपियन। जैसे कि आप यहाँ पे इंडिया में बात करें तो वृंदावन की कितनी वैल्यू है और हम उसको अपना कल्चर कितना स्ट्रांगली देखेंगे अगर पर्सपेक्टिव से देखें तो। तो ऐसे ही जो यूरोपियन थे सिविलाइजेशन, इसके कल्चर से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। तो एग्जाम में आ भी जाता है कार्डल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन, तो आप ग्रीस लिखेंगे, यानी ग्रीस को माना जाता है। अब ये जो मोबिलाइज हो रही थी, पब्लिक ओपिनियन सपोर्ट कर रही थी, किसके अगेंस्ट हो रही थी, मुस्लिम एम्पायर के अगेंस्ट। अगर हम देखें जो वहाँ के इंग्लिश पोएट थे लॉर्ड बायरन, जो कि ब्रिटेन के हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, फंड को इकट्ठा करते हैं और फाइट करते हैं इस वॉर को, इसका इसमें हिस्सा लेते हैं, लेकिन उनकी डेथ हो जाती है फीवर की वजह से 1824 में। अब ये धीरे धीरे चलते रहता है ऐसे ही स्ट्रगल, और 1832 में जो ट्रीटी होती है यानी कॉन्स्टेंटिनोपोल, ये इसका मतलब है treaty of Constantinople, that means जैसे कि वियना की आपने संधि देखी थी ना, ट्रीटी ऑफ वियना 1815, सेम ये वही है कि ग्रीस अलग हो जाता है, इंडिपेंडेंट हो जाता है और एम्पायर से अपना अलग अपना बना लेता है। जैसे कि जो ओटोमन एम्पायर है, जहाँ पे आप प्रेजेंट डे पे टर्की वाला पार्ट देखेंगे, तो वहाँ पे ओटोमन एम्पायर में टर्क यानी इस्लामिक रूलर्स रूल करते थे, ठीक है। उनसे इन्होंने जो क्रिश्चियनिटी है ग्रीस, वहाँ उन्होंने अपने आप को अलग करा। तो ये जो फाइट चल रही है, ये देख रहे हैं आप किस तरीके से, कहाँ से चली, फ्रांस से चली, कहाँ पहुँची, बेल्जियम में, बेल्जियम भी इंडिपेंडेंट हुआ और फिर ग्रीस ने भी अपने आप को इंडिपेंडेंट कराया। तो ये एक पूरा सिस्टम देख रहे हो किस तरीके से चला है। अब देखेंगे रोमांटिक इमेजिनेशन क्या होती है, नेशनल फीलिंग क्या, उससे हम अगर अटैच करें। रोमांटिक इमेजिनेशन यानी एक ऐसी इमोशनल फीलिंग होती है जब आपको अप, अपने विचारों को शो कर पाते हैं, किसी को इमेजिने इमेजिनेशन जो है आपकी वो समझा पाते हैं, तो वो नेशनल फीलिंग को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। कैसे? Development of nationalism did not come about only through wars and territorially sorry territorial expansion. सिर्फ अगर हम अपना कंट्री को बढ़ा लें या फिर हम सोचें कि बस आ, युद्ध जीतते जाएँगे, वॉर जीतते जाएँगे तो हम नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। नहीं, कल्चर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि लोगों के सेंटीमेंट है ना उससे जुड़े होते हैं। तो नेशन को क्रिएट करने में कल्चर का एक बहुत बड़ा रोल होता है। ये पेपर में क्वेश्चन आता भी है। जैसे पोएट्री है, स्टोरीज हैं, म्यूजिक है, ये हेल्प करते हैं एक्सप्रेस करने में नेशनलिस्ट फीलिंग को और एक शेप देते हैं और ये समझाने की कोशिश करते हैं कि हमारा जो कल्चर वो कितना स्ट्रॉन्ग है। रोमांटिसाइज रोमांटिसाइजिज्म क्या होता है स्टूडेंट? ये एक ऐसा कल्चर मूवमेंट है, यानी sought to develop a particular form of nationalist sentiment, यानी जो एक डेवलप करता है नेशनलिस्ट सेंटीमेंट को, यानी आपके अंदर जो इमोशनल फीलिंग है उसको इंक्रीज़ करने का काम करता है। रोमांटिक आर्टिस्ट जो हैं, पोएट्स जो हैं, वो क्रिटिसाइज़ करते हैं कि glorify of reason and science को, कि बस सिर्फ साइंस और लॉजिकली हम जब बात करने लग जाते हैं और इमोशनल को भूल जाते हैं, उसको इम्पोर्टेंट नहीं देते, तो ये उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, कह रहे कि ये गलत है। तो रोमांटिक जो आर्टिस्ट हैं वो इसके थ्रू कोशिश करते हैं कि हमें कहीं ना कहीं इमोशनल फीलिंग को भी इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। फोकस करते हैं इंस्टीड ऑन इमोशन, यानी वो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं वही कि भी हम साइंस को और सिर्फ रीज़न को ही ज़्यादा इमोशंस की जगह बढ़ावा देते हैं। इंस्टीट्यूशंस या म्यूज़िकल फीलिंग्स को भी हमें इन सब चीज़ों को भी ध्यान देना चाहिए। एफर्ट करते हैं was a create a sense of sorry sense of share collective heritage and common and common a culture past as the basis of nation, यानी उनके जो एफर्ट हैं उससे क्रिएट होता है, यानी जो एक सेंस क्रिएट होता है कि हमारा एक कलेक्टिव हेरिटेज है, विरासत में वो शेयर जो हम करते हैं, या फिर हमारा कॉमन कल्चर है जो हमारा पास्ट है और हमारा एक basic of a nation as a, ये सारी चीज़ें हमें एक नेशन में चेंज करने में हेल्प करती हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रोल है स्टूडेंट, जैसे कि गॉटफ्रीड ने बोला भी है, जॉन गॉटफ्रीड जो है फिलोसफर हैं, कि जर्मन जो कल्चर है उसका खुद में इतना एक स्ट्रॉन्ग है, यानी अगर हम उसके कल्चर को देखें तो वो कॉमन पीपल जो हैं उसके, तो वो उनको बाइंड करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। That means जो रोमांट रोमांटिक आर्टिस्ट हैं जर्मन के फिलोसफर, ये जॉन गॉटफ्रीड क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि जर्मन का कल्चर खुद ही इतना स्ट्रांग है कि उसने डिस्कवर करा है कि कॉमन पीपल हैं यहाँ के। दास वॉल्क मीन्स भी यही है कॉमन पीपल, कि हमारा जो कल्चर है वो लोगों को क्या करता है, कनेक्ट करता है। It was through folk, और ये कैसे होता है जब हम folk song, folk poetry, folk dances, true spirits of the nation, हमारी नेशन के लिए स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है, वॉज पॉपुलराइज, और जो कि वो पॉपुलराइज करती है हमारी कंट्री को, हमारे नेशन को, कि हाँ, क्योंकि फोक मीन्स क्या होता है, यानी कोई आप पर्टिकुलर रीजन या स्टेट का कोई आ, बताते हैं कि ये डांस है या पोएट्री है, तो वो एक आपकी ग्लोरीफाई करता है आपको, आपकी कंट्री को, आपके लोगों को, आपके कॉमन सेंस को शो करता है कि हाँ आपकी जो पास्ट कल्चर है वो कितना स्ट्रांग है।
तो ये कलेक्टिंग करता है recording this folk of culture essential to project of nation building यानी नेशन को बनाने में इन सब चीज़ों का बहुत बड़ा रोल है। अगर आप देखेंगे वर्ण वरना जो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस हैं उन पे भी जोर दिया जाता है, जैसे ग्लोबल लैंग्वेजेस हैं। तो ये सब collections of local folklore was not just a recover and ancient national spirits ये सिर्फ एक नेशनल स्पिरिट्स को ही रिकवर नहीं करती, जबकि but also carry a modern nationalism एक मॉडर्न नेशनलिस्ट का भी मैसेज देती हैं टू लार्ज ऑडियंस को, जो कि इलिटरेट हैं, जो लिख पढ़ने, जो पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उनको भी एक मैसेज पहुंचाना बहुत आसान होता है, क्योंकि जो पढ़ नहीं सकते या आ, तो वो सुन तो सकते हैं, वो देख तो सकते हैं, तो देखने से ही बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। जैसे कि स्पेशली हम बात करें पोलैंड की, तो पोलैंड के पार्टीशन जो हमने देखा था एटीन सेंचुरी में, जो ग्रेट पावर थी रशिया, प्रशिया, ऑस्ट्रिया, उन्होंने किस तरीके से पोलैंड को आ, क्या कर दिया था, डिवाइड कर दिया था उनकी, उसकी टेरिटरी को। उसकी खुद की तो कोई भी एग्जिस्ट नहीं करती थी इंडिपेंडेंट, क्योंकि वो बढ़ चुका था इस इन सब पावर्स में। तो national feeling were kept alive through music language, सिर्फ एक म्यूजिक और लैंग्वेज के थ्रू ही उनके अंदर एक नेशनल फीलिंग को रखा जा सकता है। जैसे कि कैरोल कुर्पिंस्की कहते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि स्ट्रगल जो है, for example celebrate the national struggle through the, हम जो स्ट्रगल है नेशन के लिए उसको सेलिब्रेट कैसे कर सकते हैं, opera, music, turning folk dances like a polonaise और मुझे मैजूरका और इनटू नेशनल सिंबल्स, और जो हमारे नेशनली ये हमारे एज अ नेशनलिस्ट सिंबल के रूप में हम इनको यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग आती है। अब हम देखते हैं लैंग्वेज कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है नेशनलिस्ट सेंटीमेंट को लाने में। जैसे रशियन ऑक्यूपेशन है तो को रशियन ने जैसे ऑक्यूपाइड कर लिया था, तो वहाँ पे उन्होंने पॉलिश लैंग्वेज को फोर्स करा स्कूल में, और रशियन लैंग्वेज मतलब पॉलिश लैंग्वेज को हटा दिया स्कूलों से, और रशियन लैंग्वेज इम्पोज कर दी हर जगह की रशिया ने जब उनके पार्ट पे कब्जा कर लिया था पोलैंड पे कि हम अब यहीं पे ये लैंग्वेज चलेगी। तो 1831 पे जो रेबेलियन अगेंस्ट करते हैं किसके, रशियन के, रशियन रूल के अगेंस्ट करते हैं, लेकिन वो क्रश कर दिया जाता है, रशियन उसको दबा देती है, जो रेबेलियन अगेंस्ट में खड़े भी होते हैं कि नहीं हम ऐसा नहीं होने देंगे। लेकिन many members of clergy in Poland began to use language, लेकिन बहुत सारे जो क्लर्जी होते हैं यानी चर्च में, तो पोलैंड के लिए वो स्टार्ट करते हैं कि हम अपनी लैंग्वेज ही यूज़ करेंगे like a weapon of national resistance, यानी हम अपने नेशनल को के लिए विद्रोह जो हम करेंगे, मतलब एक स्ट्रगल करेंगे, रेवोल्यूशन करेंगे, तो उसमें लैंग्वेज एक वेपन के रूप में काम करेगा और उसको यूज़ करने से एक सेंटीमेंट क्रिएट होंगे और लोग क्या है अट्रैक्ट होंगे कि हाँ हमें ऐसा करना नहीं देना चाहिए। पॉलिश चर्च में गैदरिंग जब होती थी तो वो यूज़ करते थे अपनी लैंग्वेज पोलैंड में।
यानी जो अब रशिया के पास था। एंड ऑल रिलीजियंस इंस्ट्रक्शंस जितने भी दिए जाते थे पॉलिश लैंग्वेज में वो यूज़ करते थे लोग जो वहाँ के नेटिव थे। मतलब जो जिन जो पोलैंड के नेटिव थे, लेकिन अब रशिया ने उन पर क्या कर लिया? कब्जा कर लिया। एज ए रिज़ल्ट क्या होगा? जो वहाँ के प्रीस्ट थे, जो कि और बिशॉप्स थे, यानी जो उनको पकड़ के जेल में डाल दिया गया। किसने डाल दिया? रशिया ने साइबेरिया में। उनकी अथॉरिटी ने और उन्हें अथॉरिटीज़ ने और उन्होंने पनिशमेंट भी दी उनको, क्योंकि उन्होंने मना कर दिया था कि हम प्रेच यानी जो स्पीच है वो रशियन लैंग्वेज में नहीं देंगे। तो यहाँ पे आपने देखा पॉलिश लैंग्वेज कैसे एक सिंबल द रशियन डोमिनेंस, क्योंकि रशियन क्या कर रहे थे, पोलैंड पे कंट्रोल कर कर अपनी लैंग्वेज इम्पोज कर रहे थे और उनके जितने भी रिलीजियंस इंस्ट्रक्शन थे उनको कोशिश कर रहे थे या स्कूल में कोशिश कर रहे थे वो अपना डोमेन एस्टेब्लिश करने के लिए। लेकिन रेबेलियन भी कोशिश कर रहे थे उनके अगेंस्ट में खड़े होने की और अपनी लैंग्वेज को बढ़ाने की। तो ये एक आपने मैसेज देखा। अब नेक्स्ट देखेंगे फ्रांस के अंदर हंगर, हार्डशिप और पॉपुलर रिवॉल्ट क्या चल रहा था। 1830 में ही अगर हम देखें ग्रेट इकोनॉमिक हार्डशिप आती है यूरोप के अंदर, बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। First of half nineteen century में एक सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि पॉपुलेशन यूरोप में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कंट्रीज़ जो हैं वहाँ पे कंट्री में एम्प्लॉयमेंट से ज़्यादा जॉब को ढूँढने वाले लोग ज़्यादा थे। पॉपुलेशन जो है रूरल एरिया से माइग्रेट होती है सिटीज़ की तरफ, क्योंकि भाई जॉब चाहिए। और ओवर क्राउड स्लम्स यानी जो ओवर क्राउडेड था बहुत ज़्यादा होने लगा सिटीज़ के अंदर। और स्मॉल दूसरी तरफ हम देखेंगे तो जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स हैं टाउन के अंदर वो फेस कर रहे थे स्टिफ कंपटीशन किससे, यानी जो इम्पोर्ट हो रहा था चीप यानी सस्ता माल कहाँ से, इंग्लैंड से, क्योंकि इंग्लैंड में इंडस्ट्री आ चुकी थी सबसे पहले। Where industrialization was move advance than the on the continent, यानी दूसरे कॉन्टिनेंट से पहले इंग्लैंड में सबसे पहले इंडस्ट्रियलिस्ट आ चुकी थी, तो वो अपना रॉ मटेरियल बहुत सस्ता और मशीन से बना के बेचते थे। तो यहाँ पे फ्रांस के लोग जो थे स्मॉल प्रोड्यूसर्स कंपटीशन फेस नहीं कर पा रहे थे। This was specially so in textile production which was carried out mainly in homes और स्मॉल वर्कशॉप। और जबकि फ्रांस में जो स्पेशली टेक्सटाइल की बात करें तो वो कैरी कैसे होता था, होम्स में हो रहा है या स्मॉल वर्कशॉप थी वहीं पे चलता था, कुछ ही पार्ट मैकेनाइज होता था। तो इसलिए फ्रांस के जो स्मॉलर मैन्युफैक्चर थे वो नहीं कर सकते थे कॉम्पिटिशन्स इंग्लैंड के साथ, तो वो भी बहुत ज़्यादा फेस कर रहे थे प्रॉब्लम, एक हार्डशिप देखने को मिल रही है। दूसरी तरफ अगर हम देखेंगे यूरोप के दूसरे रीजन में, यानी जो आर्टिस्ट आरिस्टोक्रेसी थे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल थे और पीजेंट स्ट्रगल कर रहे थे उनके अंडर बर्डन से, कैसे उन पे फेडरल ड्यूज़ लगाए जाते थे, ऑब्लिगेशंस लगाए जाते थे, क्योंकि जो पीजेंट थे उनको टैक्स पे करना पड़ता था, तो वो एक सामंत था, ड्यूज़ था, यानी जो इनको देना पड़ता था आरिस्टोक्रेसी को। और।
करती थी। The rise of food price of year of bad harvest, फसल खराब होने की वजह से प्राइस भी बहुत ज़्यादा फूड के बढ़ जाते हैं। Wide spread and pauperism in town and country, यानी बहुत ज़्यादा गरीबी आ जाती है टाउन में और कंट्रीज़ में। यानी कैसे होगा, आप खुद भी सोचो कि जो सप्लाई और डिमांड का एक रूल है, यानी सप्लाई अगर हमारे पास 50 है और डिमांड हमारे पास 18 है तो कैसे कंप्लीट कर पाएंगे। फिर जो 100 पीपल हैं 50 लेने की कोशिश करेंगे, सब हमें मिल जाए हमें मिल जाए, तो वो प्राइस उसका बढ़ जाता है। तो यहाँ पे महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, पॉपुलेशन आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो कितनी ज़्यादा यहाँ पे आप देख रहे हैं हंगर जैसी सिचुएशन और हार्डशिप सिचुएशन दोनों आप देख रहे हो। हंगर क्यों देख रहे हो? क्योंकि प्राइस बढ़ गया है, सप्लाई है ही नहीं पूरी। और हार्डशिप कैसे देख रहे हो? कंपटीशन आपने देखा, पॉपुलेशन देखा, और किस तरह तरीके से आपने देखा कि माइग्रेट हो रहे हैं पीपल्स और उनको काम नहीं मिल रहा है। और ये सारी चीज़ों के चलते हुए अब आप देखेंगे कि यहाँ पे और चीज़ें क्या हो रही थी। 1848 में ये एक ऐसा ईयर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फूड शॉर्टेज तो हो ही रही है और अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही थी, साथ में पॉपुलेशन जो है पेरिस की वो रोड पे आ जाती है गुस्से में और बैरिकेड्स को तोड़ के erected and Louis Philippe was forced to flee, वहाँ पे पहुँच जाते हैं और क्या करते हैं वो फिलिप्स जो वहाँ के राजा होते हैं भागने के लिए मजबूर हो जाते हैं फ्रांस में। कैसे? क्योंकि स्टूडेंट हम कुछ भी होता है गवर्नमेंट को ही ब्लेम करते हैं। उस टाइम पे वहाँ पे मोना कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कौन थे? फिलिस लुइस फिलिप थे, जो जुलाई में 1830 में लिबरल उनको बैठाते हैं सीट पे कि भाई ठीक है आप बैठो, लेकिन हम आपको क्या करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल आपको मोनार्की बनना पड़ेगा। लेकिन अब यहाँ पे जो इतनी सारी प्रॉब्लम हो रही थी तो आ, क्या कोशिश किया जा रहा था, ब्लेम कर रहे थे लोग कि भाई पेरिस कि यहाँ जो कुछ हो रहा है राजा ही कर रहा है, तो उसको लोग मारने के लिए जाते हैं, वो भाग जाता है फिर वहाँ से अपनी जान बचा के लुइस फिलिप। तो फिर नेशनल असेंबली अपने आप को रिपब्लिक ग्रांटेड कर देती है। That means यानी अब जो इलेक्टेड पर्सन होगा वो कौन होगा, हेड कौन होगा वहाँ का, इलेक्टेड पर्सन होगा, तो वो रिपब्लिक कहलाता है। अब नेशनल असेंबली को रिपब्लिक बना दिया जाता है, यानी ग्रांटेड कर दिए जाते हैं suffrage to all adult males twenty one, twenty one, यानी ट्वेंटी वन की जो एज वाले हैं सभी लोग वोट डाल सकते हैं। Guaranteed to the right the work, और काम करने का अधिकार की भी गारंटी दी गई। National workshops to provide employment were setup, और नेशनल वर्कशॉप्स लगाई गई ताकि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाया जाए, सेटअप किया जाए। तो ये अर्लियर फिर एक रिवॉल्ट भी यहाँ पे अभी आपने हेडिंग में देखा था कि हार्डशिप चल रही है, हंगर चल रही, प्रॉब्लम्स आप देख रहे हो किसके चलते हुए, फिर यहाँ क्या चेंज हुआ। अब रिवॉल्ट भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा रिवॉल्ट भी होता है। जैसे 1848 में देखेंगे तो वीवर्स जो थे सेलिसिया का, यानी जो यहाँ पे सेलिसिया का बोला है स्टूडेंट, क्या बोला है कि ये थ्री पार्ट्स में डिवाइड था, सेलिशिया थ्री पार्ट में डिवाइड है, जो जो प्रशिया एम्पायर का क्या है, एक पार्ट है, यानी पहले उसी के अंदर आता था तो अब जब सेलिशिया के तीन पार्ट लेकिन अब हो चुके हैं, एक जर्मनी के पास है, एक चेक चेक रिपब्लिक और एक हम कह सकते हैं पोलैंड के पास है। तो यहाँ पे जो मूवमेंट चल रहा था वो कौन सा है, वीवर का चल रहा था, किसके अगेंस्ट चल रहा था, कॉन्ट्रैक्टर के अगेंस्ट चल रहा था, क्योंकि जो ये सप्लाई देते थे रॉ मटेरियल की और ऑर्डर देते थे, कहते थे फिनिश टेक्सटाइल आप हमें वापस बना के दोगे, और पेमेंट्स रिड्यूस कर दी, कम पेमेंट देते थे। तो यहाँ पे जो एक जर्नलिस्ट हैं जो कि विलेमा वॉल्फ हैं, उन्होंने डिस्क्राइब भी करा है इस गांव की सिचुएशन को, यानी जो गांव में 18,000 लोग यहाँ पे इनहेबिटेंट हैं जो रहते हैं, कॉटन वीविंग का काम करते हैं, ऑक्यूपेशन उनका यही है, तो उनकी बहुत ज़्यादा कंडीशन वर्कर्स की माइज़र है, एक्सट्रीम बहुत ज़्यादा ख़राब है और उनको ज़रूरत है, वो बहुत ज़्यादा जॉब नहीं है उनके पास और कॉन्ट्रैक्टर उनके प्राइस भी कम कर देता है सामान के। तो यहाँ पे एक क्राउड जो है, भीड़ उनके वीवर्स लार्ज क्राउड जाती है, जो वीवर्स की होती है वो उनके घर जाती है मार्चिंग करते हुए, जो मर्चेंट्स होते हैं, और वहाँ पे क्या करते हैं वो up to the mansion to their contractor demanding higher wages की मांग करते हैं, वो रिफ्यूज़ कर देते हैं। तो they were treated with scorn, threat, alternately उनको धमकी देते हैं, डराते हैं, लेकिन ये जो ग्रुप होता है फिर फोर्स करता है और उनके हाउस में घुस जाते हैं, स्मैश करते हैं, एलिगेंट विंडो तोड़ देते हैं, कांच तोड़ देते हैं, फर्नीचर तोड़ देते हैं, and porcelain another group work into the, बहुत सारी चीज़ें ऐसे वहाँ हो रही होती हैं। फिर स्टोर हाउस है वहाँ पे लूट खसोट शुरू हो जाती है, प्लांडेड it if supply, जो वहाँ पे सप्लाई होती है उसकी लूट खसोट शुरू कर देते हैं, और supply of cloth which they tore to shreds, और वहाँ पे वो क्या कर देते हैं, फाड़ देते हैं जो भी वो श्रेड था, एंड कॉन्ट्रैक्टर वहाँ से भाग जाता है, और जो नेबर होते हैं वो क्या करते हैं, गांव में उनको शरण नहीं देते हैं, तो वो रिफ्यूज़ कर देते हैं उनको शरण देने के लिए, शेल्टर देने के लिए। ट्वेंटी फोर आवर्स में फिर ये रिक्विजिशन the army को बुला के लेके आते हैं और आर्मी वीवर्स को शॉर्ट कर देती है, मार देती है। इलेवन वीवर्स जो हैं वो मर जाते हैं। तो ये आप देख रहे थे एक फेमस सेलिसिया का जो रिवॉल्ट है वो किस तरीके से चला और किस तरीके से उसने एक रूप ले लिया एक रिवॉल्ट का सेलिशिया में। तो वीवर्स का था ये इम्पॉर्टेंट जो कि आप पढ़ेंगे। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो एक रेवोल्यूशन था लिबरल्स का 1848 में, आप देख रहे हैं वो रिवॉल्ट पुअर और अनएम्प्लॉयड और स्टार्विंग पीजेंट वर्कर्स का यूरोप में चल रहा था। कंट्रीज इन द ईयर 1848 में अगर हम ये देखें रिवॉल्ट पैरेलल चल रहा है। Revolutions led by educated middle classes, इनके रेवोल्यूशन और इनका रेवोल्यूशन बिल्कुल पैरेलल चल रहा है। इवेंट ऑफ फरवरी 1840 की बात करें तो France had a brought about the Abdications of the monarch and a republic based on universal male suffrage had been proclaimed. That means अब फ्रांस क्या कर लेता है, मोनार्की सिस्टम को बिल्कुल ख़त्म कर देता है और रिपब्लिक के बेस पे अब वो चाहता है यूनिवर्सल मेल सफरेज प्रोक्लेम कर देते हैं, घोषणा कर देते हैं कि वोट डालने का अधिकार है। और जो अदर पार्ट ऑफ यूरोप है वेयर इंडिपेंडेंट नेशन स्टेट्स, वहाँ भी नेशन स्टेट बनते हैं, पर अभी तक वहाँ नेशन स्टेट नहीं बने। Germany, Italy, Poland, Austro Austro Hungary, वो सिर्फ अभी क्या कर रहे हैं, एम्पायर हैं और कोशिश कर रहे हैं। तो वहाँ के जो मैन और वुमेन्स हैं of the liberal middle classes के, वो कंबाइन हैं and their demand constitutionalism with national unification. वो भी यही चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होना चाहिए, नेशनल का यूनिफिकेशन, नेशनल यूनिफिकेशन होना चाहिए। Advantage of growing popular unrest of, uh, to push their demand for the creation of a nation state on parliamentary principles, a constitution. That means यहाँ पे आप देखेंगे जो ये पॉपुलर इतना आप देख रहे हैं advantage to growing popular unrest to push their demand to creation of nation state. अब ये जो डिमांड थी तो इसी के डिमांड के चलते हुए, यानी जो यहाँ पे मैन और वुमेन डिमांड कर रहे थे, सब जगह लहर सी दौड़ रही थी कि भाई हमें कॉन्स्टिट्यूशनल यूनिफिकेशन भी करना है, तो इसी का फ़ायदा उठाते हुए यहाँ पे नेशन स्टेट के चलते इन्होंने डिमांड करी एक पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल होना चाहिए, that means constitution हो, फ्रीडम ऑफ प्रेस हो, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन हो। तो ये एक इनका इन इसकी एडवांटेज लेते हुए डिमांड इन्होंने ये क्रिएट करी नेशन स्टेट के साथ साथ ऑन पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल की। अब अगर हम देखें a general reasons a large number of political association whose number are middle class professional businessman और prosperous artisans came together in city Frankfurt. तो ये सब कहाँ आते हैं? ये सब जर, जर्मन रीजन में, जो कि अभी प्रशिया एम्पायर का एक पार्ट है, तो अब एक सिटी है फ्रैंकफर्ट, वहाँ पे जाके मिलते हैं, डिसाइड करते हैं वोट करने की कि हम एक चलो एक ऑल जनरल नेशनल असेंबली बनाएंगे। 18 मई 1848 को 831 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं मेंबर जो march in a festive procession, जो कि मार्चिंग करते हुए, प्रोसेशन करते हुए कहाँ पे पहुँचते हैं, पैलेस में पहुँचते हैं, Frankfurt parliament convent in the church of Saint Paul, जो कि church Paul, Saint church Paul में ये मीटिंग रखी जाती है। फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट और फ्रैंकफर्ट क्या है, प्लेस का नाम है, और ये जर्मन रीजन की बात हो रही है। तो यहाँ पे उन्होंने कोशिश करी एक फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट बनाने की और ड्राफ्ट करा उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन फॉर जर्मन नेशन के लिए और headed by monarchy subject to a parliament. अब उन्होंने इस मोनार्क का हेड बनाने की सोची कि वो इस पार्लियामेंट का हेड किसको बनाए, मोनार्क को बनाए। When the deputies offer to crown on the term to to Frederick William fourth king of Prussia. Prussia के किंग थे विलियम फ्रेडरिक, उनको ये ऑफर करा गया क्राउन कि आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालो। लेकिन क्या होता है, वो रिजेक्ट कर देते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं ज्वाइन करने से, क्योंकि जो दूसरे मोनार्क थे वो भी इस असेंबली के अपोज में थे। अपोजिशन ऑफ आरिस्टोक्रेसी या मिलिट्री वो भी इनके अपोजिशन में थे। And social basic of parliamentary eroded हो गई, रद्द हो गई, मतलब वहाँ उसका कोई बेस रह नहीं गया फिर, क्योंकि कोई उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था। पार्लियामेंट में जो डोमिनेट ज़्यादा था मिडिल क्लास का डोमिनेट था, जो रेसिस्ट कर रहे थे डिमांड फॉर वर्कर्स और artist and consequently lost their support. अब उनकी मांग का ये आ, मतलब पक्ष नहीं ले रहे थे, आर्टिजन की मांग का या वर्कर्स की मांग को इग्नोर कर रहे थे, तो ये फिर उनका सपोर्ट इनको नहीं मिला। और एंड ट्रूप अगर हम देखें called in and the assembly was for disband हो गई और आ, सब बाहर चले गए, कोई भी वहाँ पे मतलब नहीं था जो कि उसको सपोर्ट करता। अगर हम देखें इसी इशू के एक्सटेंडिंग पॉलिटिकल राइट्स जो थे, एक और इशू था कि वुमेंस को के लिए भी कंट्रोवर्शियल ही था, क्योंकि उन्हें लिबरल मूवमेंट में पार्टिसिपेट तो लिया उन्होंने, लेकिन जो वुमेंस थी उनको पार्टिसिपेट एक्टिवली ओवर ईयर, यानी हर काम में वो पार्टिसिपेट करती थी, कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन में या फिर लार्ज मेंबर ऑफ वुमेन थी जिन्होंने हर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करा। लेकिन जो आप देखेंगे पॉलिटिकल राइट्स थे उनके लिए कंट्रोवर्शियल था, यानी womens form their own political association, उन्होंने अपनी एसोसिएशन एसोसिएशंस बनाई, न्यूज़पेपर्स भी फाउंडेड करे, लेकिन पॉलिटिकल मीटिंग्स भी करे, डिमॉन्स्ट्रेशंस भी करे, इसके सब चलते हुए भी फिर भी उनको डिनाइड कर दिया गया, डालने का अधिकार नहीं था। और सिर्फ उनको आ, मतलब उस जो असेंबली थी वहाँ पे suffrage right during the election of the assembly, उनको राइट नहीं था इलेक्शन ऑफ द असेंबली में डालने का, मतलब वोट डालने का अधिकार नहीं था। And Frankfurt parliament convened in church Saint Paul में जब हुई थी, जो पार्लियामेंट रखी गई थी, तो वहाँ भी वुमेन्स को सिर्फ विजिटर गैलरी में खड़े होने की इजाज़त थी। तो ये सिर्फ एक मतलब एक उनकी कंट्रोवर्शियल्स बताया है कि वुमेन का क्या वहाँ पे मतलब रोल था। And conservative force were able to suppress liberal movements 1848। तो कंजर्वेटिव्स ने क्या करा, जो लिबरल का मूवमेंट्स था 1848 में सप्रेस कर दिया, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट फेल हो गई। तो ये एक बताया है कि 1830 से 1848 का जो लिबरल मूवमेंट था इसी यहीं तक चला था। उसके बाद अब यहाँ क्या करेंगे? They could not restore the older old order और उनके वो रिस्टोर ना कर सकें इस मूवमेंट को। फिर मोनार्क जो करते हैं, वो कोशिश उन्होंने रियलाइज़ करा कि जो ये साइकिल ऑफ़ रेवोल्यूशन है रिप्रेस और रिप्रेशन हम ज़्यादा देर तक नहीं कर पाएँगे। ठीक है ओनली एंडेड बाय हम अगर करना चाहते हैं तो ग्रांटिंग कंसेशन हम उसको कुछ कंसेशन दें लिबरल्स को नेशनलिस्ट को रेवोल्यूशनरीज को उनकी बातें माने, तभी हम सक्सेस कर पाएँगे अपनी पावर को। तो कंजर्वेटिव जो होते हैं 1848 में ऑटोक्रेटिक मोनार्की जो होते हैं वो क्या करते हैं सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप में इंट्रोड्यूस करते हैं चेंज यानी ऑलरेडी जो वेस्टर्न यूरोप में 1815 में चेंजेस थे, इससे पहले जो चेंजेस थे उसको लाने की कोशिश करते हैं, जैसे सर्फडम हो गया बाउंडेड लेबर हो गया, उसको अबॉलिश करते हैं हब्सबर्ग डोमेन और कहाँ पे रशिया में। हब्सबर्ग रूलर जो है ये ग्रांटेड करते हैं, क्यों? क्योंकि उनको खुद की ही अपनी पावर बढ़ानी थी और जो हंगे Hungarians to the Hungarians in 1867 में, यानी हम देखें तो उन्होंने खुद की ही अपनी पावर बढ़ाने के लिए ग्रांट करा, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी जो आ, हम कह सकते हैं एक पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली स्ट्रांग होने का ये मौका था किसके लिए, मोनार्की के पास। तो ये आपने स्टूडेंट पूरा एक पीरियड देखा कि किस तरीके से 1830 से 1848 का लिबरल का एक पूरा पीरियड था और वो किस तरीके से फेल हो जाते हैं और फिर से कंजर्वेटिव आते हैं और किस तरीके से अब आगे जर्मनी, इटली और ब्रिटेन को किस तरीके से ये क्या करवाएँगे, फ्री करवाएँगे। तो अब हम वो इस चीज़ को पढ़ेंगे, डिफरेंट डिफरेंट देखेंगे किस तरीके से कंजर्वेटिव उनको क्या करवाते हैं, नेशन स्टेट मॉडर्न स्टेट बनने में हेल्प करेंगे। Thank you, thank you so much, keep watching, keep learning.